Hi dear friends, आप सभी का यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। आज हम लोग पिछले वीडियो में जहाँ तक पढ़ा था उससे आगे का हिंदी अनुवाद देखेंगे। देखिए, यहाँ तक हमने देखा कि the field was white as if covered with salt, मानो खेत इस प्रकार से सफ़ेद हो गया था जैसे कि नमक से ढक दिया गया हो। इससे आगे देखिए, not a leaf remained on the trees, पेड़ों पर एक पत्ता भी नहीं बचा। The corn was totally destroyed, फसल मक्के की पूरी तरह से नष्ट हो गई थी। The flowers were gone from the plants, flowers यानी पौधे, पौधे फूल, were gone from the plants, फूल <clears throat> पौधों से चले गए थे यानी गिर गए थे। Lencho soul was filled with sadness, sadness में दुख, लेंचो की आत्मा दुख से भर गई। When the storm had passed, जब तूफान थम गया या गुजर गया, he stood in the middle of the field, वह खेत के मध्य में खड़ा हो गया। And said to his sons, और अपने पुत्रों से कहा, a plague of locust, a plague of locust means टिड्डियों का दल, would have left more than this, इससे अधिक छोड़ जाता, यानी ओलों ने इतना भी नहीं छोड़ा जिस जितना कि टिड्डियों का दल छोड़ जाता है। The hail has left nothing, ओलों ने कुछ नहीं छोड़ा। This year we will have no corn, इस साल मक्के की फसल नहीं होगी। देखिए, that night was a sorrowful one, वह एक दुखद रात थी। ऑल our work, हमारी सारी मेहनत, फॉर नथिंग, व्यर्थ चली गई। There is no one who can help us, ऐसा कोई व्यक्ति नहीं जो हमारी सहायता कर सके। We will all go hungry this year, इस वर्ष हम सबको भूखा रहना पड़ेगा। But in the hearts of all, लेकिन सभी के हृदयों में, who lived in the that solitary house, जो कि उस एकांत घर में रहते थे, in the middle of the valley, घाटी के मध्य में, there was a single hope, केवल एक मात्र आशा थी, हेल्प फ्रॉम गॉड, भगवान की सहायता की। Don't be so upset, इतने दुखी मत हो। Even though this seems like a total loss, यद्यपि यह एक पूर्ण विनाश की भांति प्रतीत होता है। रिमेम्बर, याद रखो, no one dies of hunger, कोई भी भूख से नहीं मरता। That's what they से, That's what they say. लोग यही बात कहते थे। No one dies of hunger, कोई भूख से नहीं मरता। ऑल थ्रू द नाइट, सारी रात भर, Lencho thought only of his one hope, Lencho ने केवल एकमात्र आशा के बारे में सोचता रहा, द हेल्प ऑफ God, भगवान की सहायता। हुज आइज, जिसकी दृष्टि, as he had been instructed, जो कि व्यक्ति अंतरात्मा, जिसकी दृष्टि, whose eyes he had been instructed see everything even what is deep in one's conscience, जो कि व्यक्ति के अंतरात्मा की भांति सर्वत्र रहती है। Lencho was an ox of a man, Lencho एक खेत में बैल की तरह था। Working like an animal in the field, खेत में वह एक बैल की तरह काम करता था। बट स्टिल, लेकिन तो भी, he knew how to write, लेकिन वह लिखना जानता था। द फॉलोइंग संडे, अगले रविवार को, एट डे ब्रेक, सुबह या सवेरे, he began to write a letter, उसने एक पत्र लिखना शुरू किया, which he himself would carry to town, जिसे वह खुद शहर लेकर गया, and place in the mail, और डाक में डाला। It was nothing less than a letter to God, यह कुछ नहीं था सिवाय भगवान के नाम पत्र के। देखिए इसको और कवर करते हैं। उसने लिखा God, ही रॉट, उसने लिखा हे भगवान, if you don't help me, यदि तुम मेरी सहायता नहीं करते हो, my family and I will go hungry this year, मैं और मेरा परिवार इस साल भूखे रहेंगे। I need a hundred pesos in order to sow my field again to live until the crop comes. उसने कहा मुझे सौ पीसोस की आवश्यकता है, किसके लिए? अपने खेतों को फिर से बोने के लिए तथा अगली फसल आने तक जीवित रहने के लिए मुझे सौ पीसोस की ज़रूरत है। बिकॉज द हेल स्टॉर्म, क्योंकि ओलों ने, ही रॉट टू God, उसने भगवान को लिखा, ऑन द एनवलप, उसने लिफाफे पर लिखा परमात्मा यानी God. Put the letter inside, पत्र को उसके अंदर डाला लिफाफे के, and still troubled went to town, और पत्र को डाकघर ले गया। एट द पोस्ट ऑफिस, डाकघर में, he placed the stamp on the letter, उसने पत्र पर टिकट लगाया, and dropped it into the mail box, और इसे पत्र पेटिका में डाल दिया। वन ऑफ और वन ऑफ एम्प्लॉयज, कर्मचारियों में से एक, हु वॉज अ पोस्टमैन, जो कि एक डाकिया था, and also help at post office, और डाकघर के कामों में सहायता करता था, went to his boss laughing heartedly, दिल से मुस्कुराता हुआ गया। किसके पास? अपने बॉस के पास। एंड शोड हिम, और उसे दिखाया, the letter to God, letter to God भगवान का पत्र। नेवर, भगवान को पत्र। नेवर इन हिज करियर, अपने जीवन में, अपने करियर में, करियर में एज अ पोस्टमैन, एक डाकपाल के रूप में या डाकिया के रूप में, had he known that address, ऐसा पता नहीं देखा था। द पोस्ट मास्टर अ फैट, डाकपाल एक मोटा, एमिएबल फेलो यानी मैत्रीपूर्ण या खुश मिजाज, ऑल्सो ब्रोक आउट लाफिंग, वह भी हंस पड़ा पते, भगवान के पते को देखकर। But almost immediately he turn serious, लेकिन लगभग वह शीघ्र ही गंभीर हो गया। And tapping the letter on his desk, और अपनी मेज पर उस पत्र को थपथपाने लगा। कमेंटेड और कहा, व्हाट फेथ, क्या अद्भुत विश्वास है। I wish I had the faith of the man who wrote this letter, काश कि इस पत्र लेखक की भांति ही परमात्मा में मेरा अडिग आस्था होती। Starting up a correspondence with God, उस, उसने परमात्मा को परमात्मा, परमात्मा से पत्र व्यवहार करना शुरू किया। आई होप आपको समझ में आया होगा। अगले वीडियो में मिलते हैं, नेक्स्ट वीडियो में इसको कंप्लीट करेंगे। Thank you watching this video.